ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है CA intermediate as well as the CA final students वालों के लिए जो मई 24 एग्जाम्स में अपीयर कर रहे हैं। मैं आप सभी को एक बात बताना चाहता हूँ। सबसे पहले तो इंटरमीडिएट की बात कर लेते हैं। तो इंटरमीडिएट वाले बच्चों, मैं आपको एक बात बताता हूँ कि न्यू कोर्स के अंदर आपके Icai ने जो आपका आईडीटी वाला पोर्शन है 50 मार्क्स का, उसमें पहले क्या था, अभी तक जो अपने पास नवंबर 23 तक जो अटैम्प्ट हुए हैं उसमें आपके आईडीटी वाले पोर्शन में प्लेस ऑफ सप्लाई का टॉपिक नहीं था। तो प्लेस ऑफ सप्लाई का टॉपिक अब आपकी चैप्टर न्यू कोर्स के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया गया है और सेक्शन नंबर टेन से लेकर के सेक्शन नंबर ट्वेल्व से टेन से लेकर के सेक्शन नंबर ट्वेल्व तक ये आपका प्लेस ऑफ सप्लाई चलता है, राइट। सेक्शन टेन से लेकर ट्वेल्व तक आपके प्लेस ऑफ सप्लाई का गेम है। तो प्लीज़ ये पक्का पक्का क्वेश्चन आने वाला है प्लेस ऑफ सप्लाई के रेस्पेक्ट में, कम से कम पाँच नंबर आपका स्कोर करा जाएगा ये चैप्टर। तो प्लीज़ इस चैप्टर को पहली बात तो मिस नहीं करना। तो प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटेड मैं आपको बता रहा हूँ, प्लेस ऑफ सप्लाई से रिलेटेड आपका आईडीटी के पोर्शन में ये इंट्रोड्यूस किया गया है सीए फाइनल के, ओ सॉरी सीए इंटरमीडिएट के आईडीटी वाले पोर्शन में पचास मार्क्स का। तो प्लीज़ इसको जरूर कर लेना, राइट। टेन सिर्फ तीन सेक्शन है, टेन इलेवन और ट्वेल्व, और सॉरी थर्टीन भी सेक्शन है, सॉरी टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, चार सेक्शन इसके अंदर कवर होते हैं, राइट। वो चार सेक्शन आप अच्छे से कर लेना तो आपके पाँच मार्क्स आराम से सिक्योर हो जाएंगे। बहुत छोटे छोटे सेक्शन है, हाँ ट्वेल्व और थर्टीन करने में थोड़ा सा आपको जोर आएगा। इसके बाद कर लेता हूँ मैं आपको सीए फाइनल की बात। तो सीए फाइनल स्टूडेंट्स बच्चे जो ग्रुप टू वाले बच्चे हैं, ग्रुप टू के लिए मैं एक मैसेज देना चाहता हूँ। आप सभी को पता है कि हमारा जो पेपर नंबर सिक्स है, राइट, पेपर नंबर सिक्स का जो पेपर आई सी आई ने डाला है, that is integrated business solution, उसको आप दूसरे नाम से बुलाते हैं मल्टी मल्टी डिसिप्लिन केस स्टडी वाला पेपर, एम सी डी एस। तो उस केस में क्या बोलते हैं, उस केस में जो स्टूडेंट्स अभी सोच रहे हैं कि सर हमने तो ग्रुप वन ऑलरेडी पहले से निकाल लिया था, तो उस केस में हम क्या करें, हमारे पास तो कुछ समझ में नहीं आ रहा कि हम एफ आर पढ़ें, ए एफ एम पढ़ें, ऑडिट पढ़ें, लो पढ़ें, उधर से कॉस्टिंग को भी निकाल दिया icai ने, सेल्फ पेस ऑनलाइन मॉड्यूल में डाल दिया, तो कैसे करें। तो देखो मैं सीधी सीधी सी बात बता दूं, अगर आप यहाँ पे जो एग्जाम देने जा रहे हो, अभी आप icai की जितनी भी केस स्टडी इशू करी है icai ने आपके जर्नल में, जो अपने icai ने जर्नल में इशू करी है, एमटीपी में इशू करी है, और कुछ पंद्रह से सोलह केस स्टडी icai ने अपनी बोर्ड ऑफ स्टडी के पोर्टल पर डाली हुई है। आप उनका क्या कर लो, एक हार्ड कॉपी निकाल लो और देखो सीधी सीधी सी गेम है, अगर आपने अच्छे से पढ़ा हुआ है, कुछ टॉपिक ऑलरेडी आपको पहले से याद है, तो, तो आपका काम हो जाएगा। डी टी I D T आप ऑलरेडी पढ़ रहे होंगे, आपको सिर्फ ऑडिट, एफ आर और ये जो अपना लो है, ये तीन पोर्शन आपका जो है ज़्यादा से ज़्यादा icai कवर कर रहा है। तो इसमें क्या करो, देखो आप इसमें क्या कर सकते हो, सिंपल अपने पास icai का जो केस स्टडीज़ वगैरह वाला है वो सीधा अपना हार्ड कॉपी में ले लो उसको और सीधा उसे आप एग्जाम में लेके जाओ। icai क्या कर सकता है, या तो कॉपी पूछेगा आपसे, एक दो केस स्टडी तो हो सकता है केस स्टडी एक को एक तो कॉपी पेस्ट आ जाए, और दूसरा ऐसा हो सकता है कि दोनों का मिक्सचर करके, दो केस स्टडी का मिक्सचर करके आपसे पूछ ले, तो पचास नंबर आपके ईजिली आ जाएंगे। आप इस तरह से अगर एक थोड़ा ट्रिक है ये, क्योंकि अगर आपको जोर आ रहा है एफआर और ऑडिट को पढ़ने में भैया, तो फिर तो इसका सिंपल सा सोल्यूशन ये मैंने आपको बता दिया कि आप सिंपल सारी की सारी केस स्टडीज़ को हार्ड कॉपी में ले लें और हार्ड कॉपी में ले जाने के बाद आप क्या करें, उसमें एक स्टडी केस स्टडी तो आपके पास पक्का पक्का कॉपी पेस्ट आने वाली है और एक केस स्टडी कैसे आ सकती है, मिक्सर मिक्सचर करके आ सकती है, दो केस स्टडी को मिला करके। तो ये एक आपका बहुत सारा स्कोर मतलब फिर 40 से 50 नंबर का स्कोर करा देगी, तो डेफिनेटली आप एग्जाम्स को स्कोर कर सकते हैं और आपका ईजिली एग्जाम्स क्रैक हो सकता है। ठीक है, वीडियो कैसी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank thanks lot, thanks for watching video, God bless all of you.